नमस्कार मंडळी, कसे आहात सर्व? I hope सर्व मजेतच असणार. आणि त्यासोबत माझा नेहमीचा आपुलकीचा प्रश्न तो म्हणजे अभ्यास करताय ना बच्चा लोग? पढ़ाई कर रहे हो या नहीं? अरे बच्चा लोग पढ़ाई स्टार्ट कर दो यार, क्योंकि बायो के हम लास्ट स्टेज पर आकर पहुंचे, समझ रहे हो क्या? आज ये हमारा सेकंड लास्ट होने वाला है लेक्चर, इसके बाद जो होगा वो लास्ट लेक्चर और नाइन्थ क्लास का बायो का सिलेबस भाई खत्म हो जाएगा, ठीक है, समझ रहे हो ना? तो भाई पढ़ाई स्टार्ट कर दो, अगर नहीं करी है टाइम है, ऐसा नहीं बात कर रहा हूं मैं, लेकिन थोड़ा सा ये है ना कि थोड़े से अगर आप जमाने से अगर थोड़ा सा आगे रहना चाहते हो तो कोई भी हमारा जो काम होगा उसको जल्दी से स्टार्ट करो और आराम से उसको खत्म कर दो। तो अभी तक अभी स्टार्ट नहीं किया होगा तो I hope कि आप जो है इस लेक्चर के बाद हो दो मतलब अब स्टार्ट कर लोगे आपकी पढ़ाई, ठीक है। तो मैं मयूर बेकर आपका biology टीचर स्वागत करता हूं इंडिया के मोस्ट अमेजिंग प्लेटफॉर्म यानी कि फिजिक्स वाला पर। और उसी के साथ मैं तहे दिल से आप सभी का सभी का सभी का आप सभी सभी क्यूट क्यूट प्यारे प्यारे स्वीट स्वीट से बच्चों का स्वागत करता हूं अपने स्वीट स्वीट से बैच यानी कि Yatharth Marathi batch. तो बच्चा लोग आज हम देखने वाले हैं लेक्चर नंबर फाइव ऑफ कौन सा है भाई हमारा चैप्टर, introduction to biotechnology, ठीक है बच्चा लोग। तो अभी तक हमने बहुत कुछ देख लिया था, बहुत कुछ सुन लिया था, ठीक है, ओके। चलो भाई देखते हैं अभी क्या है ना क्या नहीं। तो, तो बच्चा लोग पिछले लेक्चर में हमने क्या देखा था, सबसे पहले वो चीज देख लेंगे, ठीक है। तो पिछले लेक्चर में हमने देखा था परमानेंट Tissue के बारे में, उसके पहले हमने देखा था कौन सा था भाई, मेरिस्टेमेटिक Tissue. और इस क्लास, इसके पिछले क्लास में हमने क्या देखा था, उसमें हमने देखा था परमानेंट Tissue के बारे में। तो परमानेंट Tissue दो टाइप के थे, एक थे सिंपल परमानेंट Tissue और दूसरे थे कॉम्प्लेक्स परमानेंट Tissue. सही बात है भाई। सिंपल मतलब क्या था कि बहुत सारे जो सेल्स हो गए वो एक ही टाइप के वहां पर सेल्स हो गए, पैरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा, देखा था या नहीं? अरे हाँ भाई देखा था या नहीं? और वो कौन सा था जो मैंने बताया कि नारियल के ऊपर का जो होता है वो का, क्या था भाई, स्क्लेरेन्काइमा, बराबर है। जो हमारे फ्लोट हो जाते हैं, हमारे कौन, हमारे मतलब कौन भाई, जो लोटस का आप पत्ता देखते हो या फूल होता है वो लो क्या होता है, पानी के ऊपर तैरता रहता है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर पैरेन्काइमा के अंदर जो था हमारा स्क्लेरेन्काइमा, सॉरी पैरेन्काइमा के अंदर था हमारा एरेनकाइमा। वो एरेनकाइमा क्या करता है, उसको बायोन्सी देता है, मतलब तैरने की शक्ति देता है, ठीक है। तो वो हमने देखा था सिंपल परमानेंट Tissue में। और उसके बाद हमने देखा था जाइलम और फ्लोएम। जाइलम क्या करता है, यूनिडायरेक्शनल ट्रांसपोर्ट करता है, मतलब रूट से पानी लेगा और ऊपर की तरफ ही डायरेक्शन में क्या करेगा, वो ट्रांसपोर्ट करेगा। वेयर एज फ्लोएम क्या करता है, बाय डायरेक्शनल होता है। बाय डायरेक्शनल मतलब क्या, अगर ऊपर के पत्तों में अगर कुछ फूड बन रहा है तो वो नीचे तक रूट तक आएगा, और समझ लो नीचे के डायरेक्शन में जो पत्ते हैं वो अभी फूड, फूड बना रहे तो वो ऊपर के डायरेक्शन में भी ले जा सकते हैं, ठीक है। तो जाइलम के भी हमने चार टाइप देखे थे, फ्लोएम के भी हमने चार टाइप देखे थे, और उसमें लिविंग कौन सा है, डेड कौन सा है, ये ध्यान में रखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर वो लेक्चर नहीं देखा है तो फिर से जाकर एक बार वो लेक्चर देख लीजिए, आपको आराम से समझ में आ जाएगा। तर चला आता बघूयात, हा तर झाला मागच्या लेक्चर बद्दल रिकॅप आपण बघितला। तर आज आपण बघणार आहोत, काय बघणार आहोत आज? खूपच सिंपल आणि फक्त दोनच टॉपिक आहेत, ते म्हणजे एक येतो आपला biotechnology आणि दुसरा येतो आपला tissue culture. एक येतो biotechnology आणि दुसरा येतो tissue culture. ठीक है, ओके, चलो भाई, तो आपको एक चीज पता होगी, आपको एक चीज पता होगी कि मैंने बोला था कि, आ, हमारे बॉडी के अंदर, हमारे बॉडी के अंदर ऐसे कुछ सेल्स होते हैं, ऐसे कुछ सेल्स होते हैं जो बाकी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के सेल्स को क्या करते हैं, ओरिजिनेट करते हैं। मतलब देखो इसकी बात क्या होगा, ओके, इसको कैसे समझाए भाई, कैसे समझाऊं मुझे। देखो ये एक सेल है, ये एक सेल है। अब ये सेल क्या कर रही है, ये सेल बहुत सारे अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के सेल में क्या हो रही है भाई, क्या हो रहा है भाई, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के सेल में क्या हो रहा है, ये खुद को डिवाइड करे जा रही है। अब देखो ये एक सेल है, ये एक सेल है, ओके, ये सेल क्या करता है, इस टाइप का भी सेल बना रही है, इस टाइप का भी सेल बना रही है, इस टाइप का भी सेल बना रही है और इस टाइप का भी सेल बना रही है। और ये बहुत सारे सेल्स बनकर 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 एक कंप्लीट ऑर्गेनिज्म बनता है, या फिर एक कंप्लीट Tissue बन जाता है, या फिर कंप्लीट एक क्या बन जाता है, ऑर्गन बन जाता है। तो ये जो मैकेनिज्म है कि एक सेल जो पूरा का पूरा एक ऑर्गेनिज्म बना दे या फिर पूरा का पूरा एक Tissue बना दे, उस मैकेनिज्म को कहा जाता है टोटीपोटेंसी। और जिस सेल में जो ये सेल टोटीपोटेंसी शो करते हैं उसको कहा जाता है टोटीपोटेंट सेल, उसको कहा जाता है टोटीपोटेंट सेल। तो देखो क्या होता है, the cell which gives rise to the tissue, मतलब जो cell which gives rise to the different different types of, अभी ये तो सेल बना है तो बहुत सारे ऐसे ऐसे देखो इस टाइप के सेल बहुत सारे ऐसे पास पास में बनने लगेंगे, तो ये पूरा का पूरा क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा हमारा Tissue. सही बात है बेटा, इस टाइप के सेल बहुत सारे यहां पर आ जाएंगे तो वो क्या बन जाएंगे, Tissue बन जाएगा। और बहुत सारे जब Tissue एक साथ आ जाते हैं तो क्या बन जाता है, ऑर्गन। और बहुत सारे ऑर्गन एक साथ जब आ जाता है तो बनते हैं ऑर्गन सिस्टम। और एक बॉडी जो बनती है उसमें different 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 organ system से मिलकर बनती है। ओके, सो टोटीपोटेंट सेल कौन से है? ऐसा सेल जो कंप्लीटली क्या करेगा, the cell which can gives rise to the tissue, which gives rise to the tissue और न्यू ऑर्गेनिज्म, न्यू ऑर्गेनिज्म कंप्लीटली पूरा का पूरा नया ऑर्गेनिज्म बना देगा, उस सेल को हम कहेंगे टोटीपोटेंट सेल। उस सेल को हम क्या कहेंगे, टोटीपोटेंट सेल। समझ रहे हो बच्चा? अब ये Tissue आ गया, ये Tissue एक साथ मिलकर क्या बना देगा, समझ लो इसने क्या बना दिया, इसने जो है लंग्स बना दिए, ठीक है, यहां पर क्या बना दिया भाई, लंग्स बना दिए, ठीक है ना, समझ रहे हो। यहां पर क्या बना दिए, लंग्स बना दिए। लंग्स बन गया तो ये क्या हो गया, रेस्पिरेटरी सिस्टम आ जाएगी पूरी की पूरी, और रेस्पिरेटरी सिस्टम आ जाएगी। ये सेल जो है वो क्या करेंगे, डाइजेस्टिव सिस्टम बना देंगे। ये सेल जो है वो पूरा का पूरा क्या कर देंगे, हमारा एक्सक्रीटरी सिस्टम बना देंगे। मतलब अल्टीमेटली हमारे पास क्या बन जाएगा, बॉडी बन जाएगी। अल्टीमेटली हमारे पास क्या बन जाएगी भाई, बॉडी बन जाएगी। तो देखो ये होते एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल, ठीक है। हमारे बॉडी के अंदर ऐसे स्टेम सेल होते हैं। ये स्टेम सेल के पास एक पोटेंशियल होता है कि ये क्या करेंगे, ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के सेल्स बनाएंगे, और ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के सेल्स एकजुट ऐसे मिलकर क्या बनाएंगे, Tissue बनाएंगे, ठीक है। और बहुत सारे Tissue मिलकर ऑर्गन, ऑर्गन बनकर सिस्टम, सिस्टम बन से पूरी की पूरी ऑर्गेनिज्म बन जाएगा, ठीक है। तो जो सेल अलग अलग क्या, जो सेल क्या करेगा, एक Tissue बनाएगा, या फिर समझ लो वो कंप्लीटली न्यू ऑर्गेनिज्म बना देगा, उस सेल को हम कहते हैं टोटीपोटेंट सेल। देखो, the cell which can gives rise to the tissue और new organism after providing proper environment. Proper environment मतलब क्या, उसको प्रॉपर फूड मिल रहा है, उसको प्रॉपर ऑक्सीजन मिल रहा है, उसको प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स मिल रहे हैं, उसको प्रॉपर वाटर मिल रहा है, आजू बाजू का टेम्परेचर, उसका आजू बाजू का टेम्परेचर कैसा है, एकदम सही से है, एकदम सही से, एकदम एकदम नॉर्मल नॉर्मल। उसको मतलब, मतलब ऐसे डिवाइड करने के लिए, वो जो सेल्स है, इस सेल को डिवाइड करने के लिए जो फेवरेबल कंडीशन है, वो कंडीशन अगर मिलती है तो ये सेल क्या हो सकता है, टोटीपोटेंट सेल हो सकता है। सेल क्या हो सकता है, टोटीपोटेंट सेल होता है। तो ये टोटीपोटेंट सेल का biotechnology में बहुत ज्यादा यूज होता है, biotechnology में बहुत ज्यादा यूज होता है, और इससे बहुत सारे अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के हम क्या बना सकते हैं, ऑर्गन्स बना सकते हैं, ऑर्गेनिज्म बना सकते हैं। कंप्लीटली एक सेल से हम पूरा का पूरा प्लांट बना सकते हैं, समझ रहे हो भाई। ह्यूमन तो नहीं बना अभी तक, नहीं तो आप बोलोगे कि सर ह्यूमन बना है क्या, बता दो, एक सेल के थ्रू बहुत सारा बहुत बड़ा ह्यूमन बना है क्या? नहीं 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 नहीं, एनिमल्स अभी तक बने नहीं है, ठीक है, एनिमल्स अभी तक बने नहीं है, लेकिन हाँ एक डॉली शीप है वो क्लोनिंग के थ्रू बनी है, ठीक है, ओके। लेकिन हमारे जो प्लांट्स है, प्लांट्स के, अ, प्लांट्स जो है एक सेल से भी हम उसको बना सकते हैं। वो कैसे बनाने वाले आगे देखने वाले, ठीक है बच्चा लोग, ओके। चलो भाई बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। तो ये biotechnology होता क्या है गुरुजी, काय असते नक्की biotechnology? Biotechnology, biotechnology दोन तीनदा तर तुम्ही वर्ड यूज करून टाकलाय। Biotechnology म्हणजे नक्की काय? Here is your definition of biotechnology. तो देखो भाई क्या होता है biotechnology में। The technique of bringing about improvement in a living organism by artificial genetic changes. तो यहां पर दो चीजें, artificial genetic changes and by hybridization for the welfare of human being are together called as a biotechnology. तो भाई बायो का मतलब क्या होता है? बायो का मतलब क्या होता है? लिविंग, ठीक है।
और टेक्नोलॉजी का मतलब क्या होता है? टेक्नोलॉजी होता है। तो क्यों ना ऐसी कोई टेक्नोलॉजी लाए जिसके वजह से जो हमारे लिविंग थिंग्स है, लिविंग थिंग में थोड़ा बहुत हम क्या कर देंगे भाई, थोड़ा बहुत जो है वहां पर एडजस्टमेंट कर देंगे, वेदर वो जेनेटिक लेवल पर हो गया या किसी भी लेवल पर हो गया, थोड़ा सा उनमें एडजस्टमेंट कर लेंगे और इसके वजह से हम ह्यूमन जो है, ह्यूमन के लिए वो चीज बहुत फायदेमंद होने वाली है, बहुत ज्यादा फायदेमंद होने वाली है। जो टेक्निक होती है जो लिविंग थिंग को यूज करके या फिर उनके अंदर मॉडिफिकेशन लाकर ह्यूमन की जो लाइफ है उसको इजी बनाती है, उसको हम कहेंगे बायोटेक्नोलॉजी। देखो यहां पर लिखा है the technique of bringing about improvement in the living organism. कोई ऑर्गेनिज्म होगा उसमें कोई तो भी इंप्रूवमेंट लाएंगे। फॉर एग्जाम्पल या ये वाले एग्जाम्पल से मैं समझाने वाला हूं आपको, ठीक है। तो कोई ऑर्गेनिज्म होगा तो उसके कुछ को अंदर, उसके अंदर कुछ तो भी चेंजेस लाएंगे जिसके वजह से उसकी जो लाइफस्टाइल है या फिर उसका लिविंग थिंग जो मतलब वो जो कोई भी इन्वायरमेंट में रहता है वो आराम से रह पाएगा, उसमें क्या कर देंगे, इंप्रूवमेंट कर देंगे। Okay, by artificial genetic changes. अब हमें पता है जो कोई भी ऑर्गेनिज्म है उसका जो कोई भी मतलब एक्सटर्नल अपीयरेंस हो या फिर इंटरनल वर्किंग हो या फिर कैसे भी सेल्स हो, वो बनते किससे भाई? वो सारे के सारे जो हमारे अंदर फीचर्स होते हैं वो कंट्रोल कौन करता है? जीन्स। सही बात है। तो ये बायोटेक्नोलॉजी में क्या होता है, अगर किसी ऑर्गेनिज्म में मुझे इंप्रूवमेंट लानी है, कोई तो भी एक नया कैरेक्टर उसमें लाना है, तो मैं कहां पर चेंज करूंगा? मैं करूंगा जीन्स के अंदर चेंज करूंगा। और जीन्स के अंदर अगर मैं चेंज करता हूं तो मुझे मेरे अंदर जो है या फिर जो ऑर्गेनिज्म है उसके अंदर कोई तो भी नया सा इंप्रूवमेंट देखने को मिलते आता है। समझ गया, समझ गए बात को? तो ये क्या करेंगे, सबसे पहले क्या करेंगे, आर्टिफिशियल चेंजेस हो सकते हैं या फिर एंड बाय हाइब्रिडाइजेशन। अब हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है मैं इसके थ्रू आपको समझाने वाला हूं, थोड़ा सा रुकिए, सब्र करिए, ठीक है बेटा। Okay, for the welfare of human being are together called as a biotechnology. For the welfare of human being, तो ये वेलफेयर ऑफ ह्यूमन बीइंग किस तरह से हमें, मतलब मैं किस तरह से बोलना चाहता हूं आपको अभी समझ में आ जाएगा। तो देखो भाई, बायोटेक्नोलॉजी में दो चीजें इन्वॉल्व हो सकती है बायोटेक्नोलॉजी में, ठीक है, कौन से कौन से, एक है जेनेटिक इंजीनियरिंग। अब भाई जेनेटिक इंजीनियरिंग क्या होता है? जेनेटिक इंजीनियरिंग है, इंजीनियरिंग तो पता है सर, लेकिन ये जेनेटिक क्या होता है? क्यों ना हमें पता है इंजीनियर क्या करते हैं, कुछ तो भी नए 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 चीज इन्वेंट करते रहते हैं। यहां से कुछ तो भी उठा लिया, वहां से कुछ तो भी मेथड उठा ली, उसका कॉम्बिनेशन करके हमने तीसरा मेथड कुछ तो भी निकाल दिया। इंजीनियर भाई दिमाग तो होता है उनके पास, ठीक है। तो जेनेटिक इंजीनियरिंग क्या होता है कि जीन के लेवल पर कुछ ना कुछ तो भी आप गड़बड़ी मचा दो, गड़बड़ी लेकिन ऐसी वैसी नहीं भाई, जो ह्यूमन को क्या करेंगी, बेनिफिशियल रहेगी, उसी के तरह हम क्या करेंगे, वहां पर जीन्स में कुछ तो भी इधर का उधर, उधर का इधर कर देंगे। फॉर एग्जांपल समझ लो भाई, जेनेटिक इंजीनियरिंग का एक एग्जांपल समझ लेंगे तो यह है हमारा बायोटेक्नोलॉजी का मतलब ये क्या होता है, genetically modified crops, genetically modified crops. तो देखो यहां पर जो है ये कॉर्न है, ठीक है। ये अगर कॉर्न को देखते हो आप तो आपको क्या दिखता है कि इसके अंदर जो हमारे जो सीड्स है ना वो बहुत ज्यादा भरे हुए हैं, एकदम डेंसली पैक सीड्स है। देखो बहुत ज्यादा डेंसली पैक सीड्स है, लेकिन बेचारे के पास एक कैरेक्टर नहीं है। वो कैरेक्टर कैसा नहीं है कि इसका अगर लेंथ देखोगे तो बहुत कम है लेंथ, ठीक है। और उसके दूसरे साइड में हम क्या देख रहे हैं कि ये जो कॉर्न है, देखो ये एक नंबर दे देता हूं, इसको मैं दो नंबर दे देता हूं। अब दो नंबर का कॉर्न अगर आप देखते हो तो आपको क्या दिख रहा है, यहां पर क्या दिख रहा है कि बेचारे की हाइट तो बहुत ज्यादा है, बेचारा नहीं बोलूंगा इसको, ठीक है। इसके पास एक कैरेक्टर है कि इसकी जो हाइट है वो बहुत ज्यादा है, लंबा है ऐसा, ठीक है, बहुत ज्यादा लंबा है, ठीक है। लेकिन अगर आप देखते हो तो ये बेचारा दुबला पतला है, और उसी के साथ इसके अंदर जो ये कॉर्न के जो दाने हैं वो कैसे बहुत ज्यादा कम है, ठीक है। यहां पर देखो इसके अंदर जो सीड्स देख रहे हो बहुत डेंसली पैक, बहुत ज्यादा क्वांटिटी में है, लेकिन इसकी हाइट क्या है, कम है। लेकिन इसका अगर हम देखते हैं इसका लेंथ क्या है, कम है। लेकिन इसको अगर हम देखते हैं तो इसकी जो लेंथ है वो बहुत ज्यादा है, लेकिन ये दुबला पतला है बेचारा। और ऊपर से इसके ऊपर जो सीड्स है उसकी डेंसिटी भी क्या है, बहुत ज्यादा कम है। अब देखो इसको क्या चाहिए, लेंथ चाहिए, इसको क्या चाहिए, डेंसिटी चाहिए। तो क्यों ना मैं इन दोनों के भी कैरेक्टर ले लूं और एक नया कॉर्न का प्लांट मतलब क्या कर लूं, डेवलप कर लूं with the help of genetic engineering, और मुझे क्या मिलेगा, ये ऐसा लंबा सा मुझे कॉर्न मिलेगा। और उसी के साथ उसके ऊपर देखो ये जो लेंथ वाला कैरेक्टर है, लेंथ वाला कैरेक्टर है किससे आ गया, इससे आ गया। और ये जो डेंसिटी वाला कैरेक्टर है, सीड डेंसिटी, कौन सी सीड डेंसिटी वाला कैरेक्टर किससे आ गया भाई, इससे आ गया। और ये जो हमारा जो हाइब्रिड वाला वेराइटी बना, वो हाइब्रिड वाला वेराइटी कैसे बना, कैसे बना, हाइब्रिडाइजेशन मतलब क्या, इस प्लांट से एक कैरेक्टर ले लिया, इस प्लांट से दूसरा कैरेक्टर ले लिया, मतलब क्या कर दिया हमने, उनका हाइब्रिडाइजेशन कर दिया कैरेक्टर्स का, ठीक है। और हमारे बीच में जो हमें अभी ये जो कॉर्न मिला वो कैसे मिला, इसकी लेंथ भी ज्यादा है और इसके अंदर जो ये सीड्स है उनकी डेंसिटी भी क्या है, ज्यादा है। तो मुझे बताओ, इंसान जब बाजार में जाएंगे, इंसान जब बाजार में जाएंगे तो कौन सा कॉर्न लेंगे, एक नंबर का कॉर्न लेंगे, दो नंबर का कॉर्न लेंगे या तीन नंबर का कॉर्न लेंगे? भाई जल्दी से कमेंट में बताओ आप कौन सा कॉर्न प्रीफर करोगे, एक नंबर का, दो नंबर का, या फिर ये सबसे ज्यादा जो क्वालिटी जिसमें ज्यादा है ये वाला यूज करोगे? ऑब्वियस है सर, हम तीन नंबर का कॉर्न ही यूज करेंगे। मका जो आहे ना, मका तीन नंबरचाच आम्ही मका घेणार, बरोबर आहे, कणस घेणार। का बरं? कारण याची लेंथ पण चांगली जास्त आहे आणि त्यासोबत यांच्यामध्ये जो डेन्सिटी आहे सीड्सची ते पण काय जास्त आहे। समजत आहे ना तुम्हाला? म्हणजे ह्युमन वेलफेअर. ह्युमन वेलफेअर म्हणजे काय? माणसांच्या चांगल्यासाठी, माणसाच्या चांगल्यासाठी. आता मला सांगा, जर असा कॉर्नचा प्रोडक्शन जास्त होत असणार तर ऑब्वियस आहे की बाजारात भाव याला जास्त भेटणार, म्हणजे लोकांना माणसाला काय भेटणार? पैसे जास्त भेटणार. त्यासोबतच एकाच कॉर्नमध्ये भरपूर सारे दाणे आणि त्यासोबतच ह्याची जी लेंथ आहे ती पण कशी आहे? खूप जास्त आहे. सो ऑब्वियस आहे खाणेवाल्यासाठी पण काय होणार? जास्त न्यूट्रिएंट्स भेटतील. तर मला सांगा ह्युमन वेलफेअर झालं की नाही? Is it just because it is possible just because of biotechnology आणि कुठला? जेनेटिक इंजिनिअरिंग, बरोबर है, जेनेटिक इंजीनियरिंग. सो देख लिया भाई, यहां पर ये एग्जांपल दे दिया. और जो सेकंड है वो क्या है? Tissue culture. अब tissue culture क्या होता है? Tissue culture क्या होता है? किसी सेल को या फिर किसी, अ, Tissue को हमने क्या कर दिया, बॉडी के बाहर निकाला, उसको जो है प्रॉपर न्यूट्रिएंट दिया ऐसे। ये देखो मैंने क्या किया, प्लांट का छोटा सा जो है ना टुकड़ा ले लिया, ठीक है, उसके अंदर बहुत सारे tissue, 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 cell, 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 cells. तो मैंने क्या किया, ये टेस्ट ट्यूब लिया, इसके अंदर वो जो Tissue है उसको डाल दिया और ऊपर से जो उसको खाना पीना ये वो जो चाहिए था, मतलब उसको जो ग्रोइंग मीडियम चाहिए था वो मीडियम मैंने दे दिया लिक्विड फॉर्म में। देखो यहां पर लिक्विड फॉर्म में मैंने क्या कर दिया, इसको वो पूरा का पूरा न्यूट्रिएंट मीडियम दे दिया। अब क्या करेगा, अरे इसको क्या चाहिए भाई, कुछ नहीं चाहिए, इसको खाना पीना सब मिल रहा है, ऊपर से बराबर से टेम्परेचर मिल रहा है, सनलाइट मिल रही है, तो ये क्या करेगा, एनिमल सेल्स क्या करेंगे, डिवाइड करते जाएंगे, डिवाइड करते जाएंगे, डिवाइड करते जाएंगे और क्या करेंगे, पूरा का पूरा प्लांट यहां पर तैयार हो जाएगा। समझ रहे हो, with the help of tissue culture. इतनी बात सबको क्लियर है भाई, इतनी बात सबको क्लियर है। तो जेनेटिक इंजीनियरिंग तो यहां पर हम डिटेल में नहीं पढ़ने वाले, लेकिन जो है प्लांट में जो है tissue culture किस तरह से होता है वो यहां पर आज हम जरूर पढ़ने वाले हैं, ठीक है। उसके पहले हम देख लेंगे कि biotechnology का यूजेस कैसे होते हैं, biotechnology किस तरह से हम यूज कर पाते हैं, ठीक है। Production of cash crop, cash crop मतलब कौन से भाई, जो मनी, जो पैसा देने वाले हो, ठीक है, जो पैसे देने वाले हो। फॉर एग्जाम्पल कॉटन भाई, समझ रहे हो ना, फॉर एग्जाम्पल एक कॉटन है तो कॉटन क्या करते हैं हम, कॉटन का प्रोडक्शन करेंगे, ठीक है। अब biotechnology से हमने क्या कर दिया कि ऐसा कॉटन कुछ तो भी प्रोडक्ट कर दिया हमने, क्या निकाल दिया कि एक पेड़ से ही मुझे दो तीन किलो कॉटन मिल रहा है, समझ रहे हो। ऐसे हजारों पेड़ हो गए तो टन में हमारा, हजारों टन में हमारा क्या निकलेगा ऐसा, मतलब जो रुई होती है ना, रुई जो आ, क्या वो कॉटन जो होता है ना, वो हजारों टन में हमें मिलेगा with the help of biotechnology, क्योंकि हमने हाइब्रिड वेराइटी डाल दी, हमने हाइब्रिड वेराइटी वहां पर क्या कर दी, प्रोड्यूस कर दी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, प्रोडक्शन ऑफ कैश क्रॉप, मतलब जो पैसे, जो अच्छा कॉटन बेच कर हमें पैसे तो मिलने वाले, तो इसको कैश क्रॉप नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे भाई, ठीक है। फॉर एग्जांपल कॉटन, तो ऐसा कॉटन का पेड़ मैंने बना दिया, उसके जेनेटिक इंजीनियरिंग के हेल्प से उसमें थोड़ा भी जीन है, इधर का कुछ तो भी जीन ला दिया, उधर का कुछ तो भी जीन ला दिया, एक कटोरे में डाला, उसको मस्त पकाया और एक प्लांट में छोड़ दिया, उससे एक प्लांट बना दिया।
और प्लांट ऐसा बना कि एक ही प्लांट से, एक जो प्लांट है कॉटन का, उसमें से दो तीन किलो मुझे क्या मिल रहा है, कॉटन मिलते जा रहा है। तो मुझे बताओ अगर ऐसा प्लांट मिल गया जिससे दो तीन किलो कॉटन एक साथ मिल रहा है, तो मुझे बताओ कितना बेनिफिशियल हो जाएगा फार्मर के लिए, समझ रहे हो ना? ओके, उसके बाद improvement in the variety of क्या, कैश क्रॉप, ठीक है। तो जो कैश क्रॉप होएगा उनके अंदर क्या करेंगे हम, इंप्रूवमेंट लाते जाएंगे, हर बार इंप्रूवमेंट लाते जाएंगे, ठीक है। हो सकता है कि ये जो कॉटन का जो प्लांट होता है इसके ऊपर जो है ना कोई कोई जो है पेस्ट हो, मतलब कोई बाहर से कोई तो भी पेस्ट आएगा और इसको डिस्ट्रॉय भी कर देगा। तो क्यों ना मैं ऐसा कोई हमारा कॉटन का प्लांट बनाऊं जिसको खाने से अगर कोई वो इंसेक्ट आता है उसको खाता है तो वो खुद ही मर जाएगा इंसेक्ट। तो इंसेक्ट आगे के मतलब नेक्स्ट टाइम क्या बोलेगा, नहीं भाई मैं तो नहीं खा रहा तुझे, ठीक है। तो ऐसा कोई हम, अ, प्लांट बना दे, ठीक है। तो ये हो सकता है improvement in the variety of the cash crop, ठीक है। Increase in ability of plant to withstand environment stresses. तो हो सकता है कि समझ लो अब जब महाराष्ट्र है तो महाराष्ट्र में गन्ने के खेत होते हैं, बरोबर आहे, ऊसाची शेती असते आणि ऊसाच्या शेतीमध्ये तुम्ही जर बघत असणार तर तुम्हाला पाणी खूप द्यावं लागतं, पाणी खूप द्यावं लागतं, ऊसांना पाणी खूप द्यावं लागतं, बरोबर आहे. तर मी असा एक प-, ऊसाचा प्लांट म्हणजे शोधून काढलं की त्यांच्यामध्ये जेनेटिक इंजिनिअरिंगमुळे मी काहीतरी त्यांच्यामध्ये जीन्समध्ये फरक केलं आणि असा एक प्लांट मी काढलं ऊसाचा की ज्याच्यामध्ये कमी पाण्यामध्ये पण तो काय करू शकतो, जगू शकतो. जास्त पाणी आहे तरी तो जगतच आहे, पण समजा कधी चुकीने पाऊस नाही पडला किंवा पाण्या जो आहे आपल्याला पाणी तेवढा आपण प्रॉपर वे मध्ये त्याला देऊ नाही शकलो किंवा प्रॉपर अमाऊंटमध्ये त्याला नाही देऊ शकलो, सो काय होणार, तो प्लांट तर मरून जाणार. पण मी असा एक ऊसाचा प्लांट काढला की जो कमी पाण्यामध्ये पण जगू शकतो. म्हणजे इन्व्हायरमेंटल स्ट्रेस म्हणजे पाणी कमी झालाय, इन्व्हायरमेंट स्ट्रेस आलाय त्याच्यासोबत, त्याच्यावर काय आला, लोड आलाय, अरे पाणी आहे, पाणी नाही आहे, पाणी नाही, मी जगू कसा, जगू कसा. पण दुसरा प्लांट काय म्हणतो, जेनेटिकली मॉडिफाईड, अरे मैं जी के दिखाऊंगा भाई तुझे, क्योंकि मेरे अंदर पूरा जेनेटिक जो है वो थोड़ा सा मॉडिफाइड किया गया है, मैं कम पानी में भी रह सकता हूं. तो हम क्या करेंगे, increase the ability of plant to withstand environmental stresses. उसके बाद हम वैक्सीन प्रोडक्शन करते हैं भाई. देखो वैक्सीन का प्रोडक्शन किसके हेल्प से, biotechnology के हेल्प से. कोविड देखा है, कोविड देखा क्या देखा, बहुत लोगों के होके गया था, ठीक है बच्चा लोग. उसके बाद early diagnosis of the congenital disease. Congenital disease मतलब क्या होता है भाई कि एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में डिसीज आ रहा है, दूसरे जनरेशन से तीसरे जनरेशन में डिसीज आ रहा है. तो अगर हमें वो डिसीज पता है कि इसमें ये ये डिसीज होने वाला है, ये अगर जीन चला गया तो ये जीन जाने के वजह से अगर मुझे कोई डिसीज है और मेरे जीन्स के थ्रू ही मेरा बच्चा तैयार होने वाला है, ठीक है, अगर ये मेरे जीन्स में वो डिफेक्टिव जीन है जिसके वजह से क्या हो रहा है कि मुझे जो डिसीज है, तो हो सकता है मैं biotechnology के हेल्प से वो जो जीन है उसको उखाड़ कर फेंक दूं.
तो मेरे बच्चे में वो जीन जाएगा नहीं खराब वाला, मेरा बच्चा कैसे होगा, एकदम तंदुरुस्त पैदा होगा। समझ रहे हो ना? तो ये क्या हो गया, early diagnosis of congenital disease. तो अगर ये biotechnology के हेल्प से मैंने क्या कर दिया कि कोई डिसीज होने वाला है क्या मुझे, मैंने पहले प्रेडिक्ट कर लिया with the help of biotechnology, ठीक है। उसके बाद ऑर्गन ट्रांसप्लांट, तो देखा भाई यहां पर देखो, यहां पर देखो कि ये सेल है, समझ लो मेरा लीवर खत्म हो गया, मेरा लीवर खराब हो गया, अब मुझे चाहिए लीवर, तो मैं क्या करूंगा, ये जो स्टेम सेल्स है, स्टेम सेल को मैं प्रॉपर इन्वायरमेंट दूंगा। ये प्रॉपर इन्वायरमेंट देने के बाद क्या हो जाएंगे, ये स्टेम सेल कन्वर्ट हो जाएंगे लीवर सेल से सेल में। फिर ये लीवर सेल क्या करेंगे, ये लीवर सेल भरपूर बहुत सारे लीवर सेल जो है एक साथ मिलकर मेरे अंदर क्या कर देंगे भाई, लीवर का फॉर्मेशन कर देंगे, ठीक है, समझ रहे हो ना। तो यहां पर समझ लो ये क्या हो गया, लीवर का फॉर्मेशन हो गया। तो मेरे अंदर क्या हो जाएगा, एक मैंने बॉडी के बाहर क्या बना दिया, एक लीवर बना दिया, फिर ये जो लीवर तैयार होगा ये लीवर जो है मेरे अंदर फिट बैठ जाएगा। ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन इतना इजी नहीं है जितना मैंने बोल दिया, ठीक है। कैंसर रिसर्च में भी होता है इसका, ठीक है। और प्रोडक्शन ऑफ आर्टिफिशियल स्किन, देखो प्रोडक्शन ऑफ आर्टिफिशियल, ये देखो ये जो है ना, ये क्या, अ, मसल सेल्स है, एक्चुअली यहां पर मैंने इमेज नहीं डाली है, लेकिन आर्टिफिशियल स्किन भी हम बना सकते हैं with the help of biotechnology, ठीक है। इतनी बात सबको क्लियर है। तो ये सारे के सारे जो यूजेस है, इसमें से कोई सो भी पांच यूज जो है आपको ध्यान में रखने हैं, मतलब रखने ही है। समझ में आ गया बच्चा लोग? खूप इझी आहे, जास्त काही टेन्शन नाही आपल्याला। Biotechnology मधले जेनेटिक इंजिनिअरिंग थोडा बहुत बरोबर घेतला। आता आपल्याला बघायचं आहे tissue culture, ठीक आहे। आता आपल्याला बघायचं आहे tissue culture. आता tissue culture म्हणजे होतं काय नक्की, एक सुंदरशी definition आहे, सोपीची definition आहे, कशा प्रकारे आहे ते बघू, ठीक आहे। The growth of the tissue or a cell in an artificial medium outside from the parental body is called as a tissue culture. तो मैंने क्या कर दिया भाई, मैंने क्या कर दिया, टोटीपोटेंट सेल्स है मेरे पास, ठीक है, मेरे बॉडी में टोटीपोटेंट, समझ लो ये स्किन है, मैंने स्किन निकाल दी थोड़ी सी, स्किन के अंदर क्या है, टोटीपोटेंट सेल है, फॉर एग्जांपल बता रहा हूं, ठीक है, <coughs> ऐसा नहीं होता। तो मैंने क्या कर दिया, ये स्किन निकाल दिया, स्किन के अंदर स्किन बनी किससे होगी, सेल से बनी होगी। तो फिर मैंने ये स्किन निकाल दी, मैंने एक मीडियम में छोड़ दिया उसको, ये कटोरा लिया, उस कटोरे में मैंने वो सेल्स को डाल दिए, फिर मैंने क्या किया, उसके अंदर क्या कर दिया, मीडियम दे दिया, ठीक है। मीडियम कौन सा, न्यूट्रिएंट में हो गए, उसमें अंदर बहुत सारे क्या हो गए, न्यूट्रिएंट्स हो गए, उसको जो कोई भी खाना लगने वाला हो, जिसके वजह से वो सेल डिवाइड होगा, सेल साइज में बढ़ेगा, डिवाइड होगा, साइज में बढ़ेगा, डिवाइड होगा, तो एक सेल से बहुत सारे सेल्स वहां पर क्या हो जाएंगे, बन जाएंगे। लेकिन वो बनने के लिए उसको देना क्या होगा, उसको देना होगा मुझे Medium, nutrient medium, nutrition उसको देना पड़ेगा मुझे, तभी जाकर एक सेल से वो 10 सेल हो पाएंगे, 1000 सेल हो पाएंगे, लाख सेल हो पाएंगे और सारे के सारे सेल्स बनकर एक कंप्लीट ऑर्गेनिज्म बन पाएगा। तो क्या करना पड़ेगा मुझे? The growth of the tissue और सेल इन एन आर्टिफिशियल मीडियम। अब आर्टिफिशियल मीडियम मतलब क्या भाई? अब हम जो खा रहे हैं वो तो नेचुरल मीडियम हो गया कि वो खुद जा रहा है बॉडी के अंदर, डाइजेशन हो रहा है, गुड़ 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 गुड़, फिर वो डाइजेशन हुआ, डाइजेशन हुआ जो हमारा फूड है वो एब्जॉर्ब हो रहा है और उससे हमें ताकत मिल रही है और हमारी बॉडी बढ़ती जा रही है, ग्रोथ कर रही है। लेकिन अब अगर सेल कोई बॉडी के बाहर है, अब उसको तो मीडियम तो देना पड़ेगा, तो हमने बाहर से कुछ तो भी देना। ऐसे ये कटोरे में क्या है, हमारा सेल है, उसके चम्मच भर हमने वहां पर क्या कर दिया भाई, चम्मच भर नहीं होता है, मैं बस बताने की बात बताऊं, ठीक है। कटोऱ्यामध्ये काय आपला एक आहे आपला तो सेल, आणि मी काय केलं, चमचाभर घेतला मीडियम आणि त्याला दिलं. मग तो काय सेल काय करणार, तो आजूबाजूचा मीडियम पूर्ण घेत जाणार, घेत जाणार, घेत जाणार, घेत जाणार, वा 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 वा, स्वादिष्ट स्वादिष्ट स्वादिष्ट, आणि काय होणार, मोठं होत जाणार, डिवाइड होत जाणार, मोठं होत जाणार, डिवाइड होत जाणार. समजताय का? This is called as a from the parental body. Parental body म्हणजे काय, हे माझी पूर्ण स्किन, ही माझी बॉडी, म्हणजे हे काय झालं पॅरेंटल बॉडी. इथून मी काढलंय, म्हणजे इथून बाहेर काढून एक आर्टिफिशियल मीडियम मध्ये त्या सेलला ग्रो करणे, this is called as a tissue culture. This is called as a tissue culture. ठीक है बच्चा लोग, तो आपने ग्रीन हाउसेस देखे होंगे, ग्रीन हाउसेस, ठीक है, बहुत बड़े, मतलब जहां पर आ, क्या कहते हैं उसको, नर्सरी, नर्सरी बघितली असणार नर्सरीमध्ये, ठीक आहे. तर खूप सारे असे छोटे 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 तुम्हाला प्लांटलेट असे ठेवलेले दिसतात. मग आपण त्यांना घेऊन जातो, मग काय करतो, त्याला आपण शेतात लावणार किंवा समजा आपल्या गार्डनमध्ये लावणार आणि त्यापासून एक नवीन आपल्याला काहीतरी आपल्याला झाड पूर्ण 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 भेटतो, ठीक आहे. तर हे जे छोटे छोटे प्लांटलेट जे तयार केलेले असतात नर्सरीमध्ये किंवा ग्रीन हाऊसमध्ये, ते कशा प्रकार, ते कशामुळे असतात, ते यूज, ते बनवले जातात आपल्या Tissue cultureच्या टेक्निकने. Tissue cultureच्या टेक्निकने काय केलं जातं, हे केलं जातं. Okay, in this technique ex vivo growth of the tissue और the cell takes place. अब ये एक्स वीवो मतलब क्या होता है, एक होता है इन वीवो, दूसरा होता है एक्स वीवो. अब इन वीवो का मतलब क्या होता है, इनसाइड दी बॉडी, लेकिन एक्स वीवो का मतलब क्या हो सकता है, आउटसाइड, एक minute, outside the, outside the body, ठीक है। बच्चा लोग यहां पर हम क्या कर रहे हैं, सीधी सी बात देखो कि हम क्या कर रहे हैं कि एक Tissue और सेल को निकाला पेरेंटल बॉडी से दूर, ठीक है, मतलब ये अगर मेरी पेरेंटल बॉडी है, मैंने यहां से एक सेल निकाला, उसको आर्टिफिशियल मीडियम में बाहर ग्रो कर दिया. अब बॉडी से दूर जाकर वो क्या कर रहा है, बॉडी के बाहर जाकर वो सेल क्या कर रहा है, ग्रोथ हो रहा है, तो हम उसको कहेंगे एक्स वीवो ग्रोथ. देखो outside the body, ex vivo मतलब क्या होगा, outside the body. In this technique ex vivo growth of the tissue और द सेल टेक्स प्लेस, ठीक है, ex vivo growth of the tissue और द सेल टेक्स प्लेस, ठीक है. The medium should be nutrient rich, मतलब क्या हो गया, जो मीडियम हम देंगे अब बॉडी में तो बराबर से न्यूट्रिएंट मिल रहा था, उसको खाना पीना मिल रहा था, तो मेरी बॉडी क्या कर रही थी, ग्रोथ कर रही थी। वो सेल बेचारा यहाँ का जो स्किन का सेल था वो खुश भी था मेरे बॉडी पर रहकर। लेकिन जब मुझे tissue culture करना था तो मैंने क्या किया, यहां से कुछ तो भी स्किन निकाली, एक कटोरे में डाल दी, उसके ऊपर मैंने न्यूट्रिएंट डाल दिया। बताओ भाई, न्यूट्रिएंट कब तक टिकेगा? न्यूट्रिएंट कब तक टिकेगा? एक टाइम ऐसा आ जाएगा कि वो न्यूट्रिएंट का अंदर का मतलब जो मीडियम है उसके अंदर का पूरा न्यूट्रिएंट वो सेल खा लेंगे, एक पर्टिकुलर साइज तक बढ़ जाएंगे, और वो मीडियम का न्यूट्रिएंट जो है वो खत्म हो गया तो फिर सेल क्या खाएंगे? क्या खाएंगे भाई? कुछ नहीं खाएंगे, वो तो मर जाएंगे फिर। तो हमें क्या करना होगा, जब भी कभी हम एक्स वीवो ग्रोथ करवा रहे हैं, tissue culture करवा रहे हैं, तो हमें क्या करते हो ना कि जो न्यूट्रिएंट रिच मीडियम हर बार उस Tissue को देते रहना चाहिए, ताकि वो ग्रोथ पटापट से करते रहे और उसको भी लगे कि वो बॉडी के बाहर नहीं है, वो बॉडी के अंदर ही है, और वो बस उसको खाना देते जाओ, खाना देते जाओ, वो बॉडी के बाहर भी रहकर आराम से ग्रोथ कर लेगा। समझ रहे हो मेरे प्यारे बच्चों? And condition should be, should be aseptic. अब कंडीशन शुड बी एसेप्टिक मतलब कौन सी कंडीशन एसेप्टिक होनी चाहिए कि मैंने वो पतीला ले लिया, एक रूम में रख दिया, समझ लो उस रूम के दरवाजे खुले हैं, खिड़कियां खुली है, तो बाहर से हवा आएगी, बाहर से हवा, हवा के साथ क्या आ जाएगा भाई, बहुत सारे बैक्टीरिया आ जाएंगे, फंगस आ जाएंगे, वायरसेस आ जाएंगे, और जो मेरे बेचारे बॉडी के बाहर जो मेरे सेल्स बढ़ रहे थे, ग्रो हो रहे थे, उस सेल्स को इन्फेक्ट कर देंगे, उस सेल्स को खराब कर देंगे। तो पूरी मेहनत मतलब गेली ना पाण्यामध्ये पूर्ण मेहनत। सो ते होण्यापासून, ते थांबवण्यापासून एकदम जी, जी जिथं कुठं आपण ते tissue culture करतोय ती जागा कशी पाहिजे, असेप्टिक. असेप्टिक म्हणजे ज्यामध्ये कुठल्याच प्रकारचे मायक्रोब्स नाही आहेत, त्यामध्ये ना व्हायरस आहेत, ना बॅक्टेरिया आहे, ना पॅथोजेन आहे, ना फंगस आहे, आणि काहीच प्रकारचं. टेम्परेचर कसं आहे, एकदम मेंटेन आहे, बरोबर आहे. न्यूट्रिएंट रिच मीडियम देतोय. या जेव्हा आपण गोष्टी सर्व परफॉर्म करतो तेव्हा आपला tissue culture जो आहे तो सक्सेसफुल होतो. ठीक आहे, एवढी गोष्ट क्लिअर आहे. Okay, complete organism can be develop from the, uh, from a single cell और फ्रॉम द Tissue. सो एक कंप्लीट ऑर्गेनिज्म हमें क्या देखने को मिल जाता है जब हम उसको प्रॉपर न्यूट्रिएंट देंगे, प्रॉपर उसको टेम्परेचर देंगे, प्रॉपर, प्रॉपर उसको ह्यूमिडिटी देंगे, प्रॉपर उसको खाना पीना देंगे, असेप्टिक कंडीशन रखेंगे, तब क्या हो जाएगा, जो हमारे जो सेल्स थे, जो हमारे Tissue थे, वो ग्रो हो जाएंगे। समझ रहे हो, वो क्या हो जाएंगे, आराम से ग्रो हो जाएंगे और हमें कंप्लीट न्यू ऑर्गेनिज्म मिल जाएगा, कंप्लीट न्यू ऑर्गेनिज्म। ये देखो हमने क्या कर दिया, इस तरह से कुछ तो भी कर दिया। देखो यहां पर, ठीक है। अब ये काय का प्लांट है हमारा, ये है बनाना का प्लांट, सही बात है, ये है बनाने का प्लांट, ठीक है। अब देखो आता काय केलं, बनानाचा प्लांट आहे, बनानाच्या प्लांट मधला मी पर्टिक्युलर रिजन मधून काय केलं, एक सेल काढला, टोटीपोटेंट सेल, ज्याच्यामध्ये ॲबिलिटी आहे की तो डिवाइड होणार, डिवाइड होणार, डिवाइड होणार अलग अलग टाईपच्या सेलमध्ये, ठीक आहे. त्या टोटीपोटेंट सेलला मी घेतलं, ओके, घेतलं, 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 घेतलं आणि मी याला टेस्ट ट्यूबमध्ये टाकून दिलं.
या टेस्ट ट्यूबमध्ये मी याला सोडून दिलं. आता टेस्ट ट्यूबमध्ये काय होतं? टेस्ट ट्यूबमध्ये बघा न्यूट्रिएंट रिच मीडियम होता, न्यूट्रिएंट रिच मीडियम होता. मग त्या सेलला काय वाटलं, अरे मी तर प्लांटमध्येच आहे, मी तर प्लांटच्या बॉडीशी चिपकलेलो, काही प्रॉब्लेम नाही. मग हा काय होणार, न्यूट्रिएंट घेत जाणार त्या मीडियम मधून, न्यूट्रिएंट घेत जाणार, घेत जाणार, काय होणार, मोठं होत जाणार, मोठं होत जाणार, मोठं होत जाणार. आणि त्या प्रकारे याच्यामध्ये काय होणार, एक न्यू छोटासा प्लांटलेट तयार होणार, छोटासा प्लांट बिलकुल त्याच्यामध्ये टेस्ट ट्यूबमध्ये काय होणार, तयार होणार. आणि मग त्याला काढायचं. अशा प्रकारे छोटेसे प्लांट याच्यामध्ये आपण काय करतो, नर्सरीमध्ये लावतो. आणि मग इथले प्लांटलेट्स काढून आणि इथले प्लांट्स काढून आपण काय करतो, जमिनीमध्ये नेऊन लावतो आणि मोठं आपल्याला काय भेटतं, प्लांट भेटतो. कमी एरिया, कमी एरियामध्ये बघा, कमी एरियामध्ये भरपूर सारे प्लांट्स आपण काय केले, ग्रो केले. आणि मग एक एक प्लांट लावलं आणि आपण काय केलं, ज-, जमिनीमध्ये जाऊन लावलं आणि आपल्याला भरपूर सारे प्लांट्स त्यामध्ये काय भेटले, आपल्याला भेटले, हो की नाही. अशा प्रकारे tissue culture चा फंक्शन म्हणजे काय असतं, tissue culture अशा प्रकारे वर्क करतो. सो एक्चुअल में tissue culture किस तरह से वर्क करता है तो हम यहां पर देखने वाले हैं. उसके पहले ये tissue culture दिया किसने, कॉन्सेप्ट ये किसके पहले दिमाग में आया, तो वो थे हमारे फ्रेडरिक कैंपियन स्टीवर्ट 1904 टू 1993 में. ओके, देखो, he was a British botanist. ठीक है, बॉटनिस्ट मतलब जो पेड़ों पे काम करते, बॉ-, बॉटनिस्ट, बॉटनी जो सीखते, बॉटनी मतलब क्या, जूलॉजी मतलब एनिमल्स के ऊपर स्टडी और बॉटनी मतलब प्लांट्स के ऊपर स्टडी. ठीक है, तो ये क्या प्लांट के ऊपर स्टडी कर रहे थे. ठीक है, he had shown that the cell and the tissues can be grown ex vivo. तो इन्होंने क्या किया था, जब ये प्लांट्स के ऊपर स्टडी कर रहे थे तो इनको, इन्होंने प्रूव किया कि जो प्लांट के जो सेल्स होते हैं अगर उनको बॉडी के बाहर भी, पेरेंटल बॉडी के बाहर भी अगर ग्रो करे एक्स वीवो कंडीशन में तो भी वो ग्रो होने लगेंगे. ठीक है, to prove this he isolated the cells from the carrot root. कहां से उन्होंने उठाया था, कहां से उन्होंने सेल उठाया था, कॅरोट जो होता गाजर मधून, गाजर, त्या गाजराच्या रूट मधनं काय केलं होतं, काय केलं होतं, त्या गाजराच्या रूट मधनं त्यांनी सेल्स काढलेले होते, बरोबर आहे. And culture them in the nutrient medium. आणि मग त्यांनी काय केलं होतं की जा-, ते गाजराचे जे रूट आहेत त्याच्यामधलं त्यांनी काय केलं होतं, जे Tissue घेतलं होते, जे सेल घेतले होते त्याला एका मीडियममध्ये टाकलं आणि त्याला ग्रो केलं, बरोबर आहे. He also proved that each cell has the ability to produce a new, बरोबर आहे. काय करू शकतात, एक सेल मध्ये ॲबिलिटी आहे की ते काय करू शकतात, न्यू न्यू सेल्स बनवू शकतात, डिफरंट डिफरंट टाईपचे सेल्स बनवू शकतात. कोण आहेत आपले, फ्रेडरिक कॅम्पियन स्टीवर्ड. ठीक आहे, 1904 टू 1993. ठीक आहे, आणि हे आहेत आपले ते सायंटिस्ट, आप तुमच्या बुकमध्ये राईट कॉर्नरला येलो बॉक्समध्ये त्याच्यामध्ये दिलेलं आहे. ठीक आहे या गोष्टी. ओके चलो, तो एक्चुअल में ये जो हमारा है प्रोसेसिंग ऑफ tissue culture किस तरह से वर्क होता है वो हम देखने वाले हैं. तो जो हमारा न्यूट्रिएंट मीडियम होता है उसमें हम अगार डालते हैं, अगार, ताकि वो थोड़ा सा थिक हो जाएगा, क्योंकि अगार में वो, अगार में भी बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होते हैं. तो अगार को यूज करके हम क्या बनाते हैं, हमारा मीडियम बना देते हैं.
ओके, देखो अब देखो ये है हमारा केले का प्लांट, सोर्स ऑफ प्लांट, बराबर, सोर्स प्लांट, ठीक है, जहाँ से हम क्या लेने वाले एक्चुअल में किस तरह से हमारा tissue culture वर्क होता है, किस तरह से फंक्शन वो पूरा का पूरा परफॉर्म करता है, वो देखने वाले, ठीक है। तो सबसे पहले क्या लिया है हमने, सोर्स प्लांट ले लिया। क्या ले लिया, सोर्स प्लांट ले लिया, जिसके हम, जिसका हमें क्या बनाना है, छोटा छोटे से बहुत सारे प्लांटलेट बनाने हैं, छोटे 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 वहाँ पर प्लांटलेट बनाने हैं। तो ये हो गया हमारा सोर्स प्लांट। यहां पर आपको दिख रहा है केले का प्लांट है, ठीक है, ओके। उसके बाद यहां पर वो Tissue कहां पर हो गए, टोटीपोटेंट सेल्स कहां पर प्रेजेंट हो गए, देखो bulb corm of source plant, ठीक है। तो यहां पर जो नीचे के रीजन का होगा तो वहां पर क्या होगा, वहां पर जो ये रीजन होगा स्टेम का, तो यहां पर क्या हो गए, वो टोटीपोटेंट सेल प्रेजेंट हो गए। तो फिर मैंने क्या किया, उनको जो है यहां से निकाल दिया भाई, उन जो सेल्स को है मैंने वो सेल का एक छोटा सा टुकड़ा ले लिया और उसको मैंने कहां पर डाल दिया, हमारे न्यूट्रिएंट मीडियम में डाल दिया। मैंने क्या किया, उसको न्यूट्रिएंट मीडियम में डाल दिया, तो उसको हम कहते हैं प्राइमरी ट्रीटमेंट, उसको हम कहते हैं प्राइमरी ट्रीटमेंट। तो इसमें क्या कर दिया मैंने कि ये वाला ये जो कॉर्न है, बल्ब कॉर्न है, इस कॉर्न में से मैंने क्या कर दिया, हमने जो सेल चाहिए पर्टिकुलर उस प्लांट के सेल मैंने ले लिए। इस जो ये, ये जो एक बर्तन है, बर्तन जैसे दिख रहा है, एक ऐसे वायल कहते हैं उसको, वायल, ठीक है। उसके अंदर क्या कर दिया, बहुत सारा न्यूट्रिएंट मीडियम था, लिक्विड लिक्विड लिक्विड, तो वह मैंने सेल ले लिए और इसके अंदर डाल दिए, इसको कहते हैं प्राइमरी ट्रीटमेंट। अब इसके बाद क्या हो गया कि इन सेल्स को बहुत ज्यादा न्यूट्रिएंट मिल रहे हैं, बहुत ज्यादा खाना पीना मिल रहा है, तो ये क्या करेंगे, ये क्या करेंगे, रिप्रोडक्शन परफॉर्म करेंगे। ये क्या करेंगे, एक सेल से दो सेल, दो सेल से तीन सेल, ऐसे होता है क्या, एक सेल से दो, दो से चार, चार से आठ, और ऐसे बहुत सारे। हमने तो डाले थे बस दस सेल और बने कितने, हजारों सेल वहां पर बन गए, ठीक है, क्योंकि उनको न्यूट्रिएंट मीडियम मिल गया, उसको खाने पीने को मिल गया। अब खाने पीने को मिल गया तो ऑब्वियस है उनका साइज बढ़ेगा, साइज बढ़ेगा तो वो डिवाइड करेंगे, डिवाइड करेंगे तो एक के दो, दो के चार, चार के आठ, आठ के सोलह हमें क्या मिलते जाएंगे, वहां पर सेल्स मिलते जाएंगे, ठीक है भाई। अब, अब क्या हो गया कि मैंने जो है इस मीडियम में क्या कर दिया, क्या कर दिया, इस मीडियम में मैंने जो है थोड़ा सा जो है वहां पर हार्मोन्स डाल दिए, थोड़े से वहां पर हार्मोन्स डाल दिए। अब हार्मोन मिलने की वजह से क्या हो गया, जिस मतलब वो हार्मोन मिलने की वजह से क्या हो गया, सेल को समझ में आ गया कि अब हार्मोन मिल गए तो मेरे मालिक चाहते हैं कि मुझे शूट बनाना है, मतलब मुझे क्या बनाना है, ऊपर की तरफ भी बढ़ना है और रूट भी बनाना है, मतलब नीचे की तरफ भी सेल्स को बढ़ाते हुए जाना है, ठीक है, क्योंकि वहां पर एक Tissue हो गया, वहां पर एक ग्रुप ऑफ सेल हो गया। तो कुछ सेल्स क्या करेंगे, वो नीचे की तरफ ग्रो करने लगेंगे, जिसकी वजह से हमारा रूट बनेगा। कुछ सेल जो है ऊपर की तरफ ग्रो करने लगेंगे, जिससे हमें क्या मिलेगा भाई, जिससे हमें क्या करेगा, वहां पर क्या बनेगा, वहां पर बन जाएंगे शूट, मतलब जो स्टेम कहते हैं ना वो ऊपर की तरफ जो बढ़ता है वो मिल जाएगा हमें, ठीक है। अब ये हो गया। अब उसके बाद हम आए, वो आता है यहां पर होता है प्राइमरी हार्डनिंग। तो प्राइमरी हार्डनिंग में क्या होता है कि यहां पर छोटे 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 क्या मिल गए भाई, बहुत सारे प्लांटलेट्स मिल गए। अब इस प्लांटलेट को क्या किया जाता है, इन प्लांटलेट को प्रॉपरली धोया जाता है। इन प्लांटलेट को क्या किया जाता है, प्रॉपरली यहां पर धोया जाता है। फिर इनको जो है निकाल कर ऐसे धो दिया, फिर है इसको मतलब वाटर से जो है मतलब धो दिया तो ऐसे घिस घिस के नहीं धोते, ठीक है, ऊपर ऊपर से पानी से धो दिया, क्योंकि जो पहले का न्यूट्रिएंट था मीडियम था वो पूरा निकल जाए, ठीक है। फिर क्या होता है, फिर इसको प्लास्टिक के जो होते हैं वहां पर थैलियां होती है वहां पर उसको भरा जाता है और फिर से लिक्विड न्यूट्रिएंट मीडियम वहां पर दिया जाता है, ठीक है, मीडियम दे दिया, हो गया। अब क्या करेंगे, अब जो है इनको लेके किधर जाएंगे हम, ग्रीन हाउस में जाएंगे या फिर नर्सरी में उसको रख देंगे। कितने, सिक्स टू सेवन वीक के लिए। प्राइमरी हार्डनिंग में क्या होता है, सिक्स टू सेवन वीक के लिए क्या कर देंगे हम, जो प्लांटलेट है उनको रख देंगे, कहां पर, नर्सरी में या फिर ग्रीन हाउस में रख देंगे, ठीक है। अब उसके बाद क्या होता है, उसके बाद जो है आपने देखा होगा कि मिट्टी के अंदर हमें छोटे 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 से प्लांटलेट देखने को मिलते हैं। मिट्टी के अंदर देखा ना, ऐसे छोटा सा होता है, उसके अंदर मिट्टी होती है और मिट्टी के अंदर ये छोटा सा हमारा जो छोटा सा नन्ना मुन्ना सा प्लांट है वहां पर देखने को मिलता है। तो ऐसे बहुत सारे जो है वहां पर प्लांट क्या मिलते हैं, वहां पर ग्रो होते हैं मिट्टी के अंदर। अभी तक क्या था, लिक्विड मीडियम, लिक्विड न्यूट्रिएंट के अंदर क्या था, लिक्विड न्यूट्रिएंट मीडियम के अंदर यहां पर प्लांटलेट को रखा गया था, प्लांट को रखा गया था प्राइमरी ट्रीटमेंट में, प्राइमरी हार्डनिंग में, ठीक है, प्राइमरी हार्डनिंग में, ठीक है। फिर सिक्स टू सेवन वीक होने के बाद उनको क्या किया जाएगा, उनको जो है वो जो प्लांट बराबर से मीडियम में ग्रो हुए हैं उसको निकाला जाएगा और उसमें मिट्टी के अंदर लगाया जाएगा, मिट्टी के अंदर लगाया जाएगा, उसके अंदर रख दिया जाएगा, तो उसको हम कहेंगे सेकेंडरी हार्डनिंग। फिर जो सेकेंडरी हार्डनिंग है, बहुत सारे छोटे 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 प्लांट्स मिल गए, तो आप क्या करोगे, लोग क्या करेंगे, बेच देंगे और आप जाओगे वो नर्सरी से उठाओगे और उस मतलब जो ये होता है ना प्लास्टिक की बाग या फिर बॉटल होती है उसको हम तोड़ देंगे और जो प्लांट है उसको हम जमीन में लगा देंगे और हमें नया प्लांट यहां पर मिल जाएगा। तो ये क्या कर रहे हैं, साइक्लिक वे में जा रहा है या नहीं, बराबर है, साइक्लिक वे में जा रहा है नहीं, ठीक है। सबसे पहले क्या कर दिया भाई हमने, सोर्स प्लांट ले लिया, सोर्स प्लांट, ठीक है। सोर्स प्लांट से हमने क्या कर दिया भाई, हमने एक डिजायर, ठीक है, डिजायर्ड Tissue या फिर सेल ले लिया, Tissue और सेल ले लिया। फिर उसको हमने क्या कर दिया, उसको हमने दिया primary treatment, primary treatment. Primary treatment में क्या था, लिक्विड मीडियम में उसको हमने ग्रो किया। फिर उसके अंदर क्या हो गया, उसके अंदर रिप्रोडक्शन हुआ, रिप्रोडक्शन परफॉर्म किया उसने। किसने? ये जो हमारे जो सेल्स थे इसके अंदर इसने क्या किया, रिप्रोडक्शन परफॉर्म किया। अब रिप्रोडक्शन परफॉर्म किया, एक से दो, दो से चार, चार से आठ, ऐसे करते करते बहुत सारे सेल्स वहां पर बना दिए। फिर हमने क्या कर दिया, उनके अंदर हार्मोन्स डाल दिए, उस मीडियम के अंदर हार्मोन डाल दिए, ठीक है। उसके वजह से क्या हो जाएगा कि इनके अंदर रूट और शूट डेवलप हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे भाई? रूट एंड शूट का क्या हो जाएगा भाई यहां पर, अरे रे रे रे, शूट क्या हो जाएगा भाई, डेवलप हो जाएंगे, बराबर है। रूट और शूट डेवलप हो जाएंगे। फिर इसको हमने क्या कर दिया, इसको फिर से हमने दे दिया, क्या कर दिया भाई, इसको हमने दे दिया <clears throat> प्राइमरी हार्डनिंग, प्राइमरी हार्डनिंग, बराबर है, हार्डनिंग और बराबर है, और प्राइमरी, अरे यार ये क्या कर दिया मैंने, थोड़ा सा रुक जाओ बच्चा, ओके, प्राइमरी हार्डनिंग, स्पेलिंग का इधर उधर हो गया। फिर इसको हमने क्या कर दिया, सेकेंडरी, सेकेंडरी हार्डनिंग मैंने वहां पर परफॉर्म कर दी और अल्टीमेटली हमें क्या मिल गया, अल्टीमेटली हमें फिर से वही प्लांट, बहुत सारे प्लांट्स वहां पर मिल गए। तो इस तरह से पूरा का पूरा हमारा जो है tissue culture का प्रोसेस जो है वो रन होता है, ठीक है। तो हमने बेटा जो है पूरा का पूरा tissue culture और biotechnology का अभी जो आगे वाले आने वाले फंक्शन है, एप्लीकेशन है, वो नेक्स्ट लेक्चर में देखने वाले। अभी तक आज का मेन टॉपिक क्या था हमारा, tissue culture के किस तरह से वो परफॉर्म होता है, ठीक है। तो आपको steps याद रखने हैं। प्राइमरी सोर्स हो गया हमारा, जो source of plant, source plant हो गया, उससे हमने कुछ तो भी Tissue निकाले, उसको हमने न्यूट्रिएंट में, मीडियम में डाल दिया, तो उसको हम कहेंगे प्राइमरी ट्रीटमेंट। फिर हमने क्या कर दिया कि उसके अंदर जो है न्यूट्रिएंट मीडियम के रहने के वजह से वो जो सेल्स है वो डिवाइड करने लगा, एकाचे दोन, दोनाचे चार, चाराचे आठ, आठाचे सोळा, बरोबर आहे। आणि त्यामध्ये काय रिप्रोडक्शन परफॉर्म केलं किंवा मल्टिप्लाय झाले, आणि मग त्या सेलने काय केलं की त्यांच्यामध्ये काही काही सेल जे आहेत त्यांनी काय केलं, शूट फॉर्मेशन सुरू केली आणि रूट फॉर्मेशन सुरू केली, रूट पण बनायला लागला आणि शूट पण बनायला लागलं, बरोबर, वरच्या बाजूनी, बरोबर आहे, ओके. आणि मग त्याच्यानंतर काय केलं, त्याच्यामध्ये छोटे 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 प्लांटलेट भेटले आपल्याला, प्लांटलेट भेटले, ठीक आहे. मग ते छोटे छोटे प्लांटलेटला आपण काय केलं, धुवून काढलं, प्रायमरी हार्डनिंग, त्याला थोडासा धुवून काढलं, पाण्यावरचा जो आधीचा न्यूट्रिएंट होता, मीडियम होता, तो निघून गेला. मग काय केलं, प्लास्टिकची ब-, बॅग घेतली, प्लास्टिकचं बाउल घेतलं, त्याच्यामध्ये परत आपण काय केलं, त्याला टाकलं, त्या प्लांटलेटला टाकलं, न्यूट्रिएंट मीडियम टाकलं आणि त्याला किती सहा ते सात वीकसाठी आपण कुठे ठेवलं, नर्सरीमध्ये किंवा आपल्या ग्रीन हाऊसमध्ये ठेवलं. मग त्याच्यावर सेकंडरी हार्डनिंग आली. सेकंडरी हार्डनिंग मध्ये काय केलं, त्या प्लांटलेटला आपण बाहेर काढलं, मातीच्या आतमध्ये टाकलं आणि त्याला काय केलं, नर्सरीमध्ये तसंच ठेवून दिलं. आणि ज्याला ज्याला वाटलं ते पूर्ण प्लांटलेट घेऊन गेले, ते प्लांट घेऊन गेले आणि ज-, जमिनीमध्ये जाऊन लोकांनी लावले. आणि लोकांना काय भेटलं, एका एवढूशा सेलपासनं हजारो प्लांट्स आपल्याला काय झाले, तयार झालेले त्यामध्ये दिसून येतात. ठीक आहे, so this is how tissue culture works. बरोबर है भाई. तो आई होप कि आपको ये लेक्चर बड़े आराम से अच्छे तरीके से क्रिस्टल क्लियर समझ में आ गया. अगर कोई भी दिक्कत है कमेंट सेक्शन में पूछ लो, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा. तब तक के लिए नमस्कार मंडळी, धन्यवाद.